हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, Column से रिगार्डिंग ढेर सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं, जैसे कि concrete कैसा यूज़ करना है, स्टील कैसे बांधना है, कुछ ने Column के बीबीएस के बारे में यानी बार बेंडिंग शेड्यूल के बारे में पूछा है, किसी ने lapping लेंथ के बारे में पूछा है, किसी ने कुछ पूछा है इस तरीके से कि हमको कंक्रीटिंग कैसे करनी है, किस तरीके का concrete यूज़ करना है, यानी कि ढेर सारे क्वेश्चंस आए थे कॉलम्स के रिगार्डिंग। तो आज के इस video में हम क्या करेंगे, सारे के सारे क्वेश्चंस को हमने मर्ज किया है और एक कंप्लीट हमने आज video बनाने के लिए सोचा कि column construction का फुल प्रोसीजर ही हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताते हैं। यानी आज के इस video में हम आपको Column को स्टार्टिंग से लेकर के एंड तक आप अगर इस video को देखेंगे तो आप सीख जाएंगे Column के बारे में सारी की सारी चीजें। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे कुछ बेसिक्स के बारे में, जैसे कि आप सब लोग जानते हैं और मिस्त्री भी इसके बारे में बताता है, पर कुछ कुछ मिस्टेक इसके बारे में रह जाती हैं। तो पहले हम आपको एक आसान प्रोसीजर बताते हैं, फिर आपको कुछ एडवांस भी प्रोसीजर बताएंगे। यानी कि वो चीजें जो लगभग लगभग मिस्त्री को तो पता ही होती हैं, पर वो सारी चीजें जो मिस्त्री को नहीं पता होती हैं इंजीनियर जानता है। अगर आप इस video को देखते हैं तो आप भी वो चीजों को जान पाएंगे। तो पहले हम बेसिक देख लेते हैं। जब आप construction स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले आपका होता है एक्सकावेशन प्रोसेस। एक्सकावेशन प्रोसेस हम क्यों करते हैं? क्योंकि हमको जो है फुटिंग का वर्क करना होता है। फुटिंग में हमारा क्या काम है? फुटिंग में हम सबसे पहले सेंटर लाइन की मार्किंग करते हैं। सेंटर लाइन मार्किंग करके हम अपने Column के एग्जैक्ट पोजीशन को निकालते हैं, जैसा कि आपको इस video में दिखाया जा रहा है। कुछ इस तरीके से सेंटर लाइन की मार्किंग होती है। जब हमारी सेंटर लाइन की मार्किंग हो जाती है तब हम अपना फुटिंग वर्क स्टार्ट करते हैं। फुटिंग से पहले हम अपना पीसीसी बेड करते हैं, ये सब सारी चीजें होती हैं, लेकिन हम सिर्फ Column के बारे में बात करेंगे। तो सेंटर लाइन मार्किंग करने के बाद आप फुटिंग करते हैं। फुटिंग में आप Column को स्टैब्लिश करते हैं। जब आपका फाउंडेशन बन जाता है तो आप स्टार्टअप बनाते हैं। स्टार्टअप क्यों बनाते हैं? क्योंकि अपने आप आपको अपने Column का पोजीशन जो है स्टैब्लिश करना है। अगर आप बिना स्टार्टअप बनाए डायरेक्ट जो है आप अपना फर्मा लगाकर Column को डालेंगे तो उसमें आपका Column टेढ़ा हो सकता है। लेकिन आप Column का स्टार्टअप पहले बना लेंगे और उसके बाद Column की ढलाई करेंगे तो आपके Column के टेढ़े होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। तो स्टार्टअप आपको कुछ इमेज के माध्यम से दिखाया जा रहा है, कुछ इस तरीके का स्टार्टअप बनता है। इस तरीके से आपको स्टार्टअप बनाना है। स्टार्टअप बनाने के बाद आपको Column की कास्टिंग करनी है। Column की कास्टिंग मतलब कि आपने सरिया खड़ा कर दिया, आपने फर्मा लगा दिया, अब आप Column की कास्टिंग करेंगे। Column की कास्टिंग करते समय आपको क्या देखना है कि आप स्टील जो है कम से कम Column में 12 एम एम से कम नहीं यूज करना चाहिए। आपको 4 फुट से पतला सरिया आपको Column में नहीं यूज करना है, ठीक है। और कम से कम Column में 4 सरिया यूज होते हैं। जो स्टीरअप यानी कि जो हमारी टाई यूज होती है, रिंग यूज हो रही है, वो 8 एम एम से कम की नहीं होनी चाहिए। उसमें हुक्स बने होने चाहिए। हुक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो उसमें हुक्स बने होने चाहिए। एक स्टीरअप से यानी एक टाई से दूसरे टाई के बीच का जो डिस्टेंस है वो 6 से 7 इंच का होना चाहिए, इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। उसके बाद आप अच्छी तरीके से प्रॉपर shuttering करिए। shuttering करने के बाद आप अच्छी तरीके से कवर ब्लॉक लगाइए। कवर ब्लॉक अगर आप नहीं लगाते हैं तो आपके Column में प्रॉपर जो कवर ब्लॉक हो, जो concrete कवर होना चाहिए वो नहीं होगा, तो आपको प्रॉपर तरीके से कवर, कवर ब्लॉक लगाना है। आपके सरियों का पोजीशन भी कवर ब्लॉक से स्टैब्लिश रहता है। उसके बाद आपको कंक्रीटिंग करनी है। concrete में आपको क्या यूज करना है, आपको एम ट्वेंटी ग्रेड यूज करना है। अब ये एम ट्वेंटी ग्रेड क्या होता है, एम ट्वेंटी ग्रेड का मतलब कि ये concrete ग्रेड है जिसमें आपको एक रेशियो डेढ़ रेशियो तीन का concrete यूज करना होता है। अब ये एक रेशियो डेढ़ रेशियो तीन क्या है, एक रेशियो डेढ़ रेशियो तीन का मतलब कि एक जो हमारा स्टार्टिंग का है वो हमारा सीमेंट है, डेढ़ जो है हमारा वो सैंड है, तीन जो है हमारा वो एग्रीगेट है। तो अगर आप एक बैग सीमेंट का ले रहे हैं तो आप डेढ़ बैग सैंड का लीजिए, तीन बैग एग्रीगेट का लीजिए, प्रॉपर concrete बनाइए और अच्छे से मिक्सिंग करने के बाद आप कंक्रीटिंग करिए। तो ये हमारा concrete का ग्रेड है। तो आपको कम से कम M twenty grade concrete use करिए। आप प्रॉपर तरीके से वाइब्रेटर यूज करिए। बहुत सारे साइडों पर देखा जाता है Column की कास्टिंग होती है तो वो सरिये से concrete को बिठाते हैं। आपको सरिया नहीं यूज करना, वरना बाद में क्या होगा, आपको इमेज के माध्यम से दिखाया जा रहा है, शटर आप फर्मा खोलेंगे आपका concrete पूरा नीचे तक नहीं गया होगा। तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको प्रॉपर तरीके से shuttering करनी है, वाइब्रेटर यूज करना है। सॉरी, वाइब्रेटर आप यूज करेंगे तो आपका काम बहुत आसानी से हो जाएगा, हनी कम्स भी नहीं आएंगे। उसके बाद आपको क्यूरिंग करना है। आपको कम से कम 10 से 14 दिन तक, मिनिमम 10 दिन तक तो आपको क्यूरिंग करना ही चाहिए आपको अपने Column की। ज़्यादा अच्छा तरीका Column की क्यूरिंग करने का ये है कि जो हमारी जूट की बोरे आते हैं, जूट की रस्सी के बोरे आते हैं, उसको आप उस पर अच्छी तरीके से राउंड अप कर दें, यानी लगा दें उसको, और उसको पानी से भिगो दें। जूट की रस्सी की खासियत यह है कि वो नमी को लॉक करके रखता है, तो आपकी Column को प्रॉपर मॉइस्चर मिलता रहेगा। तो इसलिए आपको कहा जाता है कि आप जूट की बोरे को यूज करें। अब हम बात करेंगे कुछ एडवांस टॉपिक के बारे में, यानी कि वो चीजें जो आपको नहीं, ज्यादातर नहीं पता है, इंजीनियर्स को पता होती हैं, और आप जो है आपका मिस्त्री नहीं जानता है, इसलिए आपके साइड पर इस तरीके की मिस्टेक कर देता है। सबसे पहले आपको video के माध्यम से दिखाया जा रहा है जिसको डेवलपमेंट लेंथ बोला जाता है, यानी ये हमारे आप इस तरीके से इसको Column का पैर समझ सकते हैं। तो ये जो हम Column को आप हम, हम आपको जो डेवलपमेंट दिखा रहे हैं, जो एल दिखा रहे हैं, जो एल शेप में मुड़ा हुआ है, ये आपका मिनिमम 300 सौ एम होना चाहिए। जो आपने एल बैंड अभी देखा है, जो Column को एल शेप में मोड़ दिया गया है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इससे आपके Column को प्रॉपर स्टेबिलिटी मिलती है और लोड डिस्ट्रीब्यूशन में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल ये प्ले करता है। तो आपको क्या करना है, ये जो अपना डेवलपमेंट लेंथ है ये 300 सौ एम से कम नहीं होना चाहिए, यानी एक फीट मिनिमम होना चाहिए। उसके बाद हम बात करेंगे lapping के बारे में। जैसे मान लीजिए कि आपने सरिया बनाया, आपने Column बनाया और उसमें सरिया बांधा, लेकिन आप जितनी हाइट तक जाना चाहते हैं आपका सरिया जो उस हाइट तक का नहीं होता है, तो आपको एक से एक पर दूसरा सरिया जोड़ना होता है। तो उसके लिए क्या होता है कि आपको कितना लैपिंग लेंथ लेना है, यानी कि एक दूसरे के ऊपर कितना लैप ओवरलैप करके आपको सरिया लगाना है। तो आपको इमेज के माध्यम से दिखाया जा रहा है, लैपिंग जो है आपका कम से कम 50 डी होनी चाहिए। 50 डी, डी मतलब डायमीटर ऑफ बार। तो मान लीजिए कि आप 12 एम एम का सरिया यूज कर रहे हैं तो आप 50 का 12 से मल्टीप्लाई कर देंगे, आपका 600 एम एम आ जाएगा, यानी कि 300, यानी कि 600 एम एम मतलब कि 2 फुट आपका ओवरलैप होना चाहिए, ठीक है। और ओवरलैप करते समय आपको सरिया में जॉगल यूज करना है। जॉगल यूज करने से प्रॉपर तरीके से लोड डिस्ट्रीब्यूशन होता है। तो आप जॉगल यूज करें और जॉगल का जो है आपका 45 डिग्री पर होना चाहिए। आपको 70-75 डिग्री नहीं बैंड करना है, ना ही 10-15 डिग्री बैंड करना है। आपको 45 डिग्री पे ही आपको बैंड करके अपना लैपिंग करना है अपने कॉलम के सरिये में। और जो है जो आपका ये लैपिंग, जो आप ये लैप कर रहे हैं तो इसमें एक मिस्टेक ये होती है कि सारे सरिये एक साइड से कट जाते हैं, इसलिए सारा लैपिंग जोन एक ही पास आ जाता है। यानी कि सारे सरिया बराबर कटे होंगे तो सारे सरिये का ज्वाइंट भी बराबर आएगा और ऊपर से जब लोड आएगा तो ये सरिया वहीं से टिल्ट हो जाएगा, कॉलम वहीं से बैंड हो जाएगा, बकल भी हो सकता है आपका कॉलम, कुछ भी कॉलम के साथ हो सकता है, क्रैक्स अच्छे अच्छे आ सकते हैं, concrete बाहर का गिर सकता है। तो आपको करना यह है कि आपको अल्टरनेटिव सरिया काटना है। आप अल्टरनेटिव सरिया काटेंगे, एक पास नहीं होगा तो सारे ज्वाइंट्स आपके एक पास नहीं आएंगे, और जब ज्वाइंट्स एक पास नहीं आएंगे तो इस तरीके का प्रॉब्लम भी आपके, आपको फेस करने को नहीं मिलेगा। अब हम बात करते हैं कि क्या हम लैपिंग पूरे कॉलम में कहीं भी दे सकते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपको लैपिंग किस तरीके से देना है मैं आपको कुछ समझाने की कोशिश करता हूं, आप समझिए। आपको अपने कॉलम को चार हिस्सों में डिवाइड करना है। मान लीजिए कि आपका कॉलम जो है 10 फीट का है, आपने जो छत लगवाया उसमें जो कॉलम यूज कर रहे हैं वो 10 फीट का है, तो 10 फीट को आप चार भाग में डिवाइड करिए, ऊपर से ढाई फीट का, ढाई फीट, ढाई फीट और ढाई फीट में, यानी ढाई फीट के चार हिस्से हो गए। तो जो सबसे ऊपर वाला हिस्सा है उसको एल वन नाम दीजिए, फिर एल टू, फिर एल थ्री, फिर एल फोर। तो जो एल वन और एल फोर है उसमें आपको कभी भी लैपिंग प्रोवाइड नहीं करना है, क्योंकि ये हमारा जो है टेंशन जोन होता है। लैपिंग जोन होता है आपका एल टू और एल फोर, यानी कि आपने एक कॉलम को चार हिस्से में डिवाइड कर लिया और ऊपर के ढाई फीट और नीचे, अगर आपका कॉलम 10 फीट का है तो ऊपर के ढाई फीट और नीचे के ढाई फीट में आपको लैप प्रोवाइड नहीं करना है, वहां लैप प्रोवाइड करने से बचना है। आपको एल टू और एल थ्री में लैप प्रोवाइड करना चाहिए, ये बेस्ट पोजीशन है, ठीक है। अब बात करते हैं कि जब आप जो है जब आप shuttering यूज कर रहे हैं तो shuttering में आप जो फर्मा यूज करें, उस फर्मा को यूज करने से पहले आप एक चीज मेक श्योर कर लें कि वो फर्मा बहुत छोटा ना हो। मान लीजिए कि अगर फर्मा आपका बहुत छोटा होगा, तीन फीट का, ढाई फीट का होगा, तो जितने छोटे छोटे हिस्से में आप concrete को ढालेंगे, column को ढालेंगे, उतने ज्यादा ही वहां पे ज्वाइंट्स पड़ेंगे, जिनको construction की भाषा में कोल्ड जॉइंट्स बोलते हैं। हेयर लाइन क्रैक्स भी आपको वहां देखने को मिल सकता है। तो आगे चल करके वहां से भी प्रॉब्लम हो सकती है आपको अगर ज्यादा जॉइंट्स रहेंगे तो। तो आप कम से कम चार फीट की ढलाई एक बार में करें। जब आप फर्मा फिक्स करते हैं तो उसमें अच्छी तरीके से shuttering ऑयल यूज करें। shuttering ऑयल ना यूज करने से बहुत जगह ऐसा देखा गया है कि concrete जो है हमारे shuttering के प्लाई के साथ या एमएस प्लेट के साथ ही बाहर निकल आता है। तो आपको फर्मा में shuttering ऑयल यूज करना है ताकि प्रॉपर से डी shuttering वर्क हो जाए। अब column casting करने से पहले आपने फर्मा लगा दिया, फर्मे में shuttering ऑयल लगा दिया। अब आपको फर्मे को साहुल से चेक करना है कि वो प्रॉपर स्ट्रेट है कि नहीं है। वो प्रॉपर स्ट्रेट होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, वरना आपका column ऊपर चल के टेढ़ा हो जाएगा, जिस लोड, जिसकी वजह से लोड डिस्ट्रीब्यूशन में प्रॉब्लम्स आएंगी और आपका जो column है वो क्रैक्स भी हो सकता है। तो इस कंडीशन से आपको अगर बचना है तो आप अपने column को प्रॉपर तरीके से पहले साहुल से चेक कर लेंगे, उसके बाद कंक्रीटिंग करेंगे। कंक्रीटिंग करने के बाद भी आपको प्रिकॉशन के लिए आपको चेक करना है। अगर आपका column एक तरफ से भगा हुआ है, एक तरफ से डाउन चल रहा है, तो आप दूसरी तरफ से सपोर्ट लगा करके उसको स्ट्रेट करें साहुल से चेक करके, ओलम से चेक करके। उसके बाद अब बहुत जगह देखा था कि लोग shuttering तो छह फीट की कर देते हैं, उसके बाद छह फीट से जो concrete को गिराते हैं। तो अगर आप छह फीट से concrete को गिराएंगे तो concrete में सेग्रीगेशन होगा। आपको डेढ़ मीटर उससे ज्यादा ऊंचाई से concrete को गिराना ही नहीं है, वरना concrete में पृथक्करण होगा, उसमें सेग्रीगेशन होगा। तो आप चार फीट मिनिमम आप यूज करें। देखिए साइट पर, कमर्शियल साइट पर तो दस दस फीट के भी concrete column कास्ट होते हैं। तो वहां पर जो है हम जो आरएमसी यूज करते हैं उसमें हमें नोजल मिलता है, उसके थ्रू हम अपने अपने हिसाब से हाइट को एडजस्ट कर लेते हैं। हम column में ही, shuttering में ही उसको डाल के उसका यूज कर लेते हैं। लेकिन छोटे साइडों पे क्या होता है, हम मैनुअली करते हैं, तो उसमें concrete को आपको छह फीट की हाइट से नहीं गिराना है, कम से कम चार फीट की हाइट से ही गिराना है, उससे ज्यादा आपको हाइट नहीं बढ़ानी है। उसके बाद जब आपकी column की कास्टिंग हो जाए तो आपको जो video में दिखाया जा रहा है कुछ इस, इस, इस तरीके से आप जो है उसमें शेयर की डालें लगा दें। इसको हम लोग शेयर की construction लैंग्वेज में बोला जाता है। लेकिन आप इस तरीके से समझें कि आप एक ईंट के टुकड़े को लेकर के सेंटर में डाल दें और थोड़े टाइम के बाद, यानी कि आधे घंटे चालीस मिनट के बाद आप उसको वहां से फिर निकाल लें। इसके दो फायदे हैं। पहला फायदा तो यह है कि ये इसको शेयर की मतलब ही ये हुआ कि अब इसके ऊपर जब हम column की ढलाई करेंगे तो column का जो concrete है वो अच्छे से पकड़ बनाएगा, पहला चीज। दूसरा क्या है कि इसमें मॉइस्चर बरकरार रहता है। अब ये गड्ढा जो है अगर मिनिमम आपको चार इंच का तो ये गड्ढा रखना है जो आपको दिखाया गया video में, चार इंच का रखना है। इसमें अगर आप अच्छे तरीके से Column को क्यूरिंग करके इसमें चार इंच की पानी भर देंगे तो ये मॉइस्चर को भी बरकरार रखता है कुछ हद तक। तो इस तरीके से आपको Column का काम करना है। तो मैंने पूरी कोशिश करी column construction के बारे में फुल प्रोसीजर आपको स्टेप बाय स्टेप समझाने की। फिर भी अगर आपको कुछ कंफ्यूजन रह गया है तो आप Column तो आप Column से रिगार्डिंग कुछ पूछना चाहते हैं तो हमको कमेंट बॉक्स में पूछें, हम बिल्कुल आपको समझाने के लिए फिर कोई video में आपको जरूर समझाएंगे। Video पसंद आ, आ, आया हो तो प्लीज video को like कर दें, और अगर चैनल पर नए हैं construction से रिलेटेड ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोज इन फ्यूचर देखना चाहते हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर दें। Thank you.